सुन ले इतनी सी मेरी हुजा पीका कौन? अंटीस का हजबन मेरे गाउं का है कलाय था मेरे पास, बहुत परिशान था बीवी इसकी यहाँ है वो बिस जाने को तयार नहीं पीछे दूद पीता छे माँ का बच्चा छोड़ाई है रो रहा था फिर मैंने उसे तसर ली दी मैंने गए तू फिकर मत कर मैं खुद वहाँ जाकर अपनी गाड़ी में विठा के तेरी बीवी को ले आऊँगा और मुझे पता है कि तस्कीन आउंटी मुझे तो मना करेंगी नहीं तुम्हें किसने कहा कि मैं तुम्हें मना नहीं करूँगी नाजमा कहीं भी जाएगी दसकीन एक वार वलीद की बात तो सुनो कि वो क्या कहना चाहता है मुझे किसी से कुछ नहीं सुनना उस लड़की की हालत उसकी कहानी बता रही है मैं वलीद की बात नहीं मान सकती आंटी आप मुझे ऐसे रिजेक्ट कैसे कर सकती है मैं आपका बेटा नहीं हूँ Of course तुम हो That's why you're very dear to me लेकिनी मामला अलग है In fact, अगर तुम मेरे बेटे हो तो तुम्हे तो खुद रेलाइस करना चाहिए कि इसका वहाँ जाना बिल्कुल ठीक नहीं है गलत होगा इसके लिए असल में बात ये है कि ये सेल फोन, ये मीडिया, ये ड्रामें देख धिकर इनका दिमाग खराब हो चुकर है एजुकेशन बिल्कुल है नहीं सिफ जहालत और इस जहालत में इनको सिर्फ एक्शन लेना आपने अपना दूद पीता बच्चा फेका घर से चल लिकली थी और अजादी मांगे इक्जाक्ली, तास माइ पॉइंट कोई भी माँ अपना बच्चा नहीं छोड सकती बच्चे में माँ की जान अटकी भी होती है और उसने दूद पीता बच्चा छोड़ दिया क्या क्यामत धाई होगी उसने जस्ट इमाजन क्योंकि सिफ क्यामत वाले दिनी एक माँ आपने दूद पीते बच्चे को छोड सकती है नाजमा, यहां आओ जस्ट लूग एठ हर देखो इसकी हाले अभी तो बहुत बहतर है इस पिचारी की कंडिशन तो इससे भी बुरी थी जब यह आई थी तो वर गर्ल मेरे ख्याल से आउंटी यह इसका और इसके हस्बिन का परसनल मैटरी और वैसे भी आप कब तक किसी और की बीबी को अपनी पना बे रखें लिए जाना तो पढ़े गा ने से नहीं बीबी जी मुझे नहीं जाना खुदा का वासते मेरा बच्चा मुझे वापस देता तुम्हे कोई कहीं नी भेज रहा घर के अंदर जाओ जाओ इनका जाती मामला तब तक था जब तक अपने खामन से तशदुत सहरी थी अब ये मेरी पना में है मुझे से मदद मांग रही है और मैं मदद दूँगी इनके हम बीवी से बात करने का अंदाज यही होता है इसकी आदी होती है ये और ये सिलसला तो हमेशा चलने बाता है माजी ये सिलसला भी तब तक चलता रहेगा उस घर में जिसमें बीवी को रोज अपने खावन से तशदुत सहना पड़ता हो रोज पिटती हो वो वो गर नहीं जिन्दान होता है मैं आजमा को उस जिन्दान में वापिस नहीं भेजूँगी बिल्कुल भी नहीं मुझे अब चलना चाहिए मुझे वलीद दिन्दान मैं आज दिन्हें नहीं कर पाँगा बिटा शूर वो नाराज होकर गया तो ना होता इस घर का दामाज समझ कर उसने हुजद की थी मा जी मैंने सही को सही और गलत को गलत ना सिर्फ समझा है बलके उस पर अमल भी किया है अगर इसकी जगा कुमेल भी होता ना तो मेरा जवाब यही होता बलके शायद इससे सख्त होता क्योंके वो तो फिर भी मेरा बेटा है घजनफर अगर कलको बक्तेन को इस बात का खुम्याज अभुकत्दा पढ़ा ना तो तुम शिकायत करने की पोजिशन में नहीं होगे अममी अगर میں तस्कीन की जगा होता ना और मैने इस लड़की को उस हालत में देखा होता तो शायद मैं भी उसे वापिस नहीं बेच पाता तस्कीन के हर बात ठीक नहीं होती घजनफर लेकिन उसकी हर बात खलब भी तो नहीं होती अमी छोड़ फीका अभी नहीं ओ नहीं सरकार आप जमीनों से आए हैं ठक गये होंगे कोई बार नहीं आजाएगी तेरी बीवी को चठ से लो अपने मालकों के साथ शेहर गईगी साहीं कुस्ताखी माफ वो मेरे चाचे का पुतर है वो काम करता है मलक जंकर के बंगले को वो बता रहा था के मेरी बीवी नाजमा उधर ही है क्या मतलब है तेरा हाँ बोलने के चाथ है तेरी चाचा के बेटा सच्चा हो में नहीं नहीं सरकार मेरा ये मतलब हर्गिस नहीं था मेरे मापाप पर कुर्बान उसे कोई गलत साम नहीं होगी माफ करने सरकार तफा हो जा तफा हो जा निकल माफ करने सरकार माफ करने सरकार जाचार आशो जाचार करने सरकार माम के तरफसा एम शोरी लेकिन प्लीज मुझे नराज मत दो बाहत तो करो मुझे प्लीज लॉरियां खुली आखे थी पर वो सुगई कुमाहन नहीं नदनी हा रहा है? अनदों भी इनदों से लटा है? कॉला है उसकी अज पराइन की बर्थ देरिए आएगा, बशसी के साथ है तो हटी है देर में आएगा वह जी वह तुम भी अच्छी खासी लेट लटीफ ने थी नहीं मेरा मतलब है पहले बता देती तो सब मिलकर सेलेबरेट कर लेते आफ्र अल हमारी फैमिली का हिस्सा बनने के बाद ये पहली बर्टे है वह तो सही है लेकिन आपका साफजाद है अपनी फ्यांसे के साथ वह सेलिवरेट करना चाह रहा है फुरी से तो आप कॉल कर ले ना ऐसे अजीब आत है उसके जजबाती तबियत को देख कर ऐसे तो नहीं लगता कि वह इस किसम की सोच रखता हो क्यों? हां कुछ बदल सा ही जाता है माहीन के सामने वरी केरिंग, सेंसितिव, लविंग हां तो इसमें हैरत की कौन सी बात है आखिर बिलकुल अपने बाप पर गया है ना अनस्ली मैं भी तुम्हारे लिए ऐसे ही हुआ करता था था ना था ना अरे, और अखिर रही है क्या हुआ अप क्या हुआ अ तुम भी रही हुए। आखिर ना वरी वाली हो जाशारी है विए भी नाजावा है विभी सिर्ण और भी उफ करदी और तुम्हारे शुमारे से ना तुम दोनों की लडाईवेए इमेरा क्या ? राही नहीं हुई है हमारी तो फिर क्या हुआ? वो नराज होके चड़ा गया था यहां से वो भी मम्मा की वज़ा से तो यह मेरा और उसका मामला था तुम्हारे से नराज होके वो इक बात को क्यों बढ़ा रहा रहा है सीखेश जी मॉम एक मुलाजमा के लिए वरीद को नीचा दिखा रही थी देखें घुजन फर मुलाजमा से पहले वो इनसान है और मैं वरीद को नीचा क्यों दिखाऊंगी मुझे जो ठीक लगा मैंने वो किया जाइड इसी वज़ज़ से वो नराज होके गया है और मॉम को मेरा बिल्कुल भी अस्तास नहीं है अच्छा वुज़र आकर बैठ तो जाओ आओ शाबाश देखो नस्कीन खुजन फर एक मिनट नहीं मेरा मतलब है बखत है प्लीज वान मिनट अगर वनीद इस मामने को इशु बना रहे है और तुमारे से नराज हो रहे है तुम नेरी जवाब कल्भी कर रही हो इस नौट फिर फजन फर इस तरह तो ही शादी के बाद भी करेगा ही दाइड वोई भी खलट बात होगी वो यही एक्सपेट करेगा और तुमें ड्रैक करेगा उसके अंदर दाड I'm sorry I'm not going to handle this और मैं अपने असूलों की कुरबानी नहीं दे सकती I'm sorry बख्तें तुमें मुझ से बात करने के बजाए ना वलीद से बात करनी चाहिए क्योंकि अगर वो तुमारे थू अपनी बात मनवाना चाह रहा है ना तो ऐसा नहीं होने वाला शुरूबात है इसलिए खुदी हैंडल करो एक और बात जो उसकी साइकी मेरे दमाग में बन रही है ना शुकर करो कि तुमारा रिष्टा भी तक काइम है ममा आई लाव हिम तो गलत लव का गलत ही अंजाम होगा तैर आप कुछ नहीं कहेंगे ममा हमेशा ठीक नहीं होती है बख्तेयन लेकिन इस बात ठीक अरे बख्तेयन कहा जा रही हो यार खुदा की कसम कोई तू से सीखे अरे यार मामले को सुलाने के मजाएद तुमने वलीद के साथ साथ बख्तेयन को भी नाराज कर दिया होने दे उलाद को पालें बड़ा करें इसका मतलब यह नहीं है कि हम कियामत की कुर्बानी दें किसी ने सवालों के जवाब नहीं देने हमें छुडाने के लिए यह लोग पाटी कर रहे होंगे फ्रेंट्स को एंटर्टेन कर रहे होंगे और जो हमारी धुलाई हो रही होगी अर्ला तुमने बिलकुल पसंद नहीं करता अचा बाब मेरे डर से नहीं अचा बाब मेरे डर से नहीं, as a favor to your husband लीज मेरी खातर चाकर मेरी बीटी को तो मना लो, please बिलकुल नहीं, no सोच, no इस नाफर्मानी का हिसाब होगा, madam वहाँ तो आप माफ कर देना मुझे उसे लग कोई जीत नहीं जाय भी ठंडी हो गए, यार अरे, हलो बाब मेर अभानी को अहीं तो आपी बाब बाब दो आप नहीं यह पो यह दो आप ऍा आ बाफ झाल झाल तुराब, मैं एक घोड़े आये, जा के देखो तो सही नहीं, मूँ अच शेवजय मेरी क्लास है, और अधिया चलागी है बहुत थक़ जाओँगा, फिर खिर खिला धुथ माँसि क्लास हि ए ऑगी बहुत थी मेरी बहुत थे हैं मेरे मेरी मिट्रम सॉति प्लीज, बसकरो ना ओ मॉम, आज तो आपकी एना के आखों से फायर बॉल जा रही है तो राप, टूंट कॉल में एना, ओके? येस, सिर्फ मैं कह सकती हूँ एना, और कोई भी नहीं, इना एना? ममा लफस मी ममा एक चाहती है तो राप, तंग मत करो और अमेरी बेटी को ममा आप भी नहीं आपनी गड़ती है और नजा बीनियोंने देती है मैं अपनी बेटी को नराज देखना हैं नीचाना क्यों हो मेरी बेटी मुझ से नराज? वलीड को इंवाइट किया आखल? आप बुला लेना मैंने इसकी मॉम को तो इंवाइट का दिया पर आप बुलाएंगी तो अच्छा लगेगा वैसे भी उस्टा है वाप से मैं क्यूं बुलाओ तुम बुलाओ माम आपसे नो कुछ एक्सपेक्टी नहीं करना चाहिए एना कहा जा रही हो एना अब क्या हुआ वही मॉम और एना का WWF तुराब क्या हुआ ठीक ही तो कह रहा हूँ मैं अब क्या वज़ा बनी इस मैच की वो वलीद के प्रोटोकॉल के लिए परिशान थी और मॉम हमेशा की तरह किसी को प्रोटोकॉल देने के लिए तयार ही नहीं थी चाहिए वो उनका सने नोई क्यों ना हो वैसे कितनी स्रेंड बात है ना मॉम अक्सर लड़कियां अपनी मॉम्स की बेस्ट फ्रेंड होती है अब माहीन को ही देख ले मकॉल उसके वो और उसकी मॉम बेस्ट फ्रेंड है मा बेटी होने के बज़ाए फिर आपके साथ ऐसा क्यों नहीं मेरा बेटा मेरा बेस्ट फ्रेंड है है ना ये अच्छा पॉइंट है और मैं अपकोर्स तुम भी और जो नराज होके गई है वो उसकी आदत है जब मर्जी होती है नराज हो जाती है और जब मर्जी होती है ठीक हो जाती है कुसा ठंदा हो जाएगा तो आजाएगी मगर वलीद उससे अफसेट है महूँ तो उसकी अपनी चौएस है अब शादी के बाद किया हम प्रॉब्लम्स रिजॉल्फ करते फिरेंगे करने दो खुदी हैंडल कर लेंगे ओ, भाई मामून असलाम अलेकुम दाबर भाई वालेकुम सलाम असलाम कैसे आप क्या है ठीक है माशाला चलो तुमें कुछ सखाओ आप प्लीज बैठें उम्र सब प्ले बढ़ा नियुक्त कैसे दाबर भाई आप गोड़े दखाओंगे मैं विल्सकूल ओड़े लोड़ा याद है तुम्हें मैं भी इसी तरह तुम्हें जवरदस्ती गोड़े पर विठाकर राइडिक सिखाता तु कैसे भूल सकती हूँ मैं ना चाहते विभी आपने मुझे राइडिंग सिखाई भी गंदम की फसल पक कर तयार हो ले हमारे सारे मुरब्य एक तरफ और यह समीन एक तरफ सोडा उगल्की है यह जी आप शिकार के आएं हम पहले तो आपकी शिकार की दावतों की दूर दूर तक शोरत होती थी पहले समीन मेरे पास थी आप तुम्हारे पास है तो मैं आपकी बहन हूँ आपको रोकूंगी क्या हाँ लेकिन वो हक के मल्कियत का एसास तो नहीं होगा जो पहले था दावर भाई तुम पहले तो कभी भी इतनी सिद्धी दे थी तुसके समीन के टुकड़े पर हाट धर्भी करना इसमें क्या फाइद है तुम्हारा तब कि पहले ही मैं तुम्हे कहा जोगा हूँ कि इसके बदले जो कुछ भी तुम्हे चाहिए मैं लिक्कत देने को तयार थी आपको पता है अबाजान का दिल था इस जमीन के हिस्से में उन्हें मुझे अपने दिल का टुकड़ा दे दिया अब मैं उस दिल के बदले आपसे जागीरें ले लूँ यह कैसे मुम्किन है आप कुछ भी कह दें मैं कुछ नहीं कहूंगी आप इस जमीन के हिस्से के इलावा कुछ भी मांग लें मेरे से मैं एक सवाल नहीं करूंगी चलता हूँ कल कुमेल की मैंने हाँ रखी है चोटी सी गैदरिंग है आप जरूर आईएगा मुझे अच्छा लगेगा तुम्हारे सारे फैसले उलट होती है अमर क्या है अभी कुमेल की अब वो शादी करेगा तो निभाय का खाग तावर भई मुझे इससे फितना बता है कि मेरा एक जवान बेटा है इज़त से अपनी बीवी को घर पे ले के आएगा निकाह करके जायस तरीके से अगर किसी लड़की को बाहर खुमा फिर आके छोड़ देगा मैं तो उससे कभी बात भी नहीं करूँगी शाब शेक अधाम परकी को तुम्हारे असूलों पर समझोता करता है समझोता नहीं करता मुहबबद करता है भपपत करता है खुदाहाथ आपको पुरा नहीं लगा मेरे आपकी जिंदिगे में आने से पहले वो अपकी जिन्दगी में थी अनके नप आप है जारा वो खुश नहीं है मुझे असा लगता है कि आपको उससे मिलना चाहिए उसको बताना चाहिए कि आपने उसकी वज़ा से अपने शोहर को सुख थे दोस्तो उनकी नहीं थी दोनों के दर्मयान फासली भी बहुते हैं लेकिन देदे तो आज भी जुड़े हैं ना वो तो मैं उन दोनों के दर्मयान आगए अबरना चाहरा और हनानेक होते हैं अब अब नहीं कोई आ नहीं रहा बलके मैं जा रही हूं कहां? कहां जारी हैं आप? अरे तुम लोग बुतमनी क्यों खड़ी हो यह ना पर जा चलो जाकर यह रखो गाड़ी में और पिछली वाली गाड़ी में तुम दोनों बैझा हूँ चलो अमाजी आपने जवाब मियं दिया, कहां जारी हैं आप? अरे पताती हूँ, जर दम तो लो, अभी आयो अमाजी तुमारे लिए रिष्टा दिखने जा रही हूँ क्या? क्या मतलब इस बात का? अरे मतलब साफ है बेटा कि लड़की मैंने पसंद कर ली है डॉक्टर है वो भी तुम्हारी तरह बस दस-पंद्रा साल तुमसे छोटी होगी लिकने इस बात से क्या फर्क पड़ता है? अमाजी मुझे किसी लड़की के बायो डेटा में कोई इंटरेस्ट नहीं है और ना ही शादी करने में रखें ये सब वापस, आप कहीं नहीं जा रही देखो सक्लेन मैं रिष्टा लेके भी जाओंगी और तुम शादी भी करोगी बहुत धीर मिल गई तुम्हे अब ये सब नहीं होने दूनी में क्या हो गया माजी आपको यू बैठे बैठे क्या समाई आपके मन में बस जो समागी वो समागी ये तो तुम भी अच्छी तरह जानती हो और जो मैं फैसला कर लेती हूँ वो पूरा करके ही दब लेती हूँ मैं शादी नहीं करूंगा अरे क्या पगला गया बेटा वो घजनफर कुमेल की शादी कर रहा है एन मुम्किन है वो अपनी बेटी को भी ब्यादे और तुम तुम योई बैठे रहना वो लोग जो करते हैं मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता माजी लेकिन मुझे फर्क पड़ता है अरे घजब खुदा का उनके घर में खुशियों ने बसेरा डाला वे आए दिन उनके घर में चरागा होता है और मेरा बटा मेरे बेटे की जिन्दगी में अंधेरा कर दिया ये मैं नहीं होने दूंगी हाँ वो मेरी चॉइस है माजी और ये मेरी चॉइस है बेटा माजी आप ऐसा कुछ नहीं करेंगी माजी रुके माजी आप कहीं नहीं जारी नहीं आप ये रिष्टा लेकर जा रही हैं नहीं मैं शादी करूंगा और याद रखें अगर आपने मेरी मर्जी के बगार एक कदम भी उठाया ना निकाह वाले दिन इंतार करतूंगा मैं कुछ भूश करो क्या हो तुमें से क्लैन है यह किस तरह की बाते कर रहे हो तो यह जो तुम कर रहे हो ना कॉलेज यूनिवर्स्टी के लड़को वाला भी है मत करो मत तमाशा लगाओ इस तरह अपनी उमर देखिये तुमने कम असकम मेरी इज़त और अपने मर्तबे का ही ख्य यह जबरदस्ती मुझे बहुत पहले करनी चाहिए थी अगर यह सब मैं पहले करती न तो आज तुम भी घजनफर की तरह अपने बीटी की शादी कर रहे हैं तुम माजीब बस बहुत हो गया मैं फैसला कर चुकी और अब यह शादी हो के रहे कोई नहीं रोप सकता माजीब हेलो बासित कहां है आप मैं कब से आपका इंपजार कर रही हूं मैं तयार हूं अभी आपने तयार भी बोलती रहो आप पीना बता देते क्या आप आगए मैं बिला बजा बोलती चली जा रही थी बस आपके अवास सुने का दली करता था सुनता रहा लेकिन आप तो इलको बाहर भी हाँ लेकिन गाड़ी पार करके उतर के वॉक करके में दर्वाजे तक फिर अंदर आते हैं टाइमर जाब यह तो को वाला सुट है जो मुझे पसंद था एक्जाक्ली आपकी कोई मौका मिस नहीं करते हैं जैसे आप मेरी हर छोटी छोटी खुआइश का ख्याल रखते हैं ना काश मैं आपकी एक बहुत बड़ी खुआश को पूरा करता हैं तुम्हारा कितनी बार का आया है यह बातें मत रिपीट किया करो मुझे नहीं फर्ख पड़ता है इस चीज़ों से तुम्हें पता है ना तुम्हारा साथ है जो मेरे लिए इस दुनिया में सबसे बढ़के है लेकिन मुझे भी पता है कि मेरी इस कमी की वज़ा से आप आप ने इस दुनिया के लिए होता होगा यह कि आरत वालाद के बाद मुकमल होते है लेकिन मेरी लिए ऐसी कोई शर्त नहीं है मेरे लिए तो मुकमल ओरत हो और फुदा की कसम बहुत पसंद हो ज़ा इमोशनल नहीं हो लेट नहीं हो रहे अब हम ताइम देखो क्या होगे आप जाए जल्दी से उपर जा के चेंज करें अबस पंदरा मिनिट में आण कपड़े मैंने लटका दिया हैं आगर के उपर थांक यू स्कूरिटी बाइब मांद करें आप वासित के साथ आपका रिष्टा लेने जा रही हैं तो तुम जानती हो कि अम्मा ग्या करने जा रही है और तुम उनका साथ दे रही हो हाँ हाँ भाई लड़की मैंने ही ढूंडी है आपको माजी ने बताया है नहीं बहुत अच्छी लड़की है अमारा लेकिन तुम जानती हो कि मैं बखतावर स्वाब के पीछे मत भागे भाई जैसा आप चाहते हैं आपको पता है माजी ऐसा कभी भी नहीं होने देंगे अमारा मेरी बात सुना यह मेरी जिन्दगी है मैं डिशाइड करूँगा मुझे तनहा रहना या किसी के साथ हां तुम और अमा इस बात का अख्तियार नहीं लगते हैं सक्लैन भाई हम आपके अपने हैं हमें आपके भले का ख्याल है हम आपको खुश देखना चाहते हैं आपको खुशियां देना चाहते हैं इसलिए माजी आपके लिए फैसला कर सकते हैं अमारा, अमारा, जो खुशियां तो मुझे देना चाह रहे हो, मुझे वो कुबूल ही नहीं है शादी होगी, तो आप सब भूल जाएंगे मैं भी तो गजनफर को भूल गई हम ना गजनफर भाई है अमारा, तुम गजनफर भाई से प्यार नहीं करती जी लेकिन मैं बख्तावर से प्यार करता हूँ मुझे माजी की कॉल आ रही है मैं फोन बंद कर रही हूँ, मैं आप से बात में बात करूँगी मुझे जाना है नहीं, अमारा, अमारा सुनो, हलो मैं आप से बात मैं जाना है रहें लाप अपने, जो सेघए एंग तरबाशने, जो एंगे डना तरबाशने, तर नना हर दो आबाशने, घजाँ दिर्फ़ना जो राप सुऌ मिले, में कैसे दोला नो, जो कि अिर दोली नहीं जड़ी सोतक पया देख चार के लापशने, जो रापशने, जो सेवबाशने, झाल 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 Asalamu alaikum Awalikam- Asalam How are you ? वालिकुम् वालिकुम् écrit॥ व्यश्वा है। व्या क्टीति है ये। व्याय वीध ये परेटी है Thank you व्याट है अथी व्याहे है अटो छुप मैं के साफ झाराओ अजिद भरा कर खान हाँ तकemor Memorial आए में को जारान दो आटो में मैं उपन कर रोख weekend कोज से अखुछ मैं रब जो खाद चाहे होगी लेकी तुम्हारी मुलागात होगी लेकिन अब में सोजा कि तुम्हें इंट्रूूस कर वादूँ अईना इस अप्रूनसे नाइस तुमीट यू वालीद वालीद यह हर्वावड ग्राजुए रे वे दाट्स ग्रेट दाट का बिसनस अपना और फार्म्स भी साथ में और हीटेक मशीनरी ले लेके ले ले पने फार्म्स के लिए इस दाट रएग अबसुलुतलुतलु अशे, आप लुगाएवे हैं यह तो अभी मा के पलू से चिपका हुआ है त्थी तुमिस की शादी कर रही हो अंटी अलाप को भी असा बीटा गे अँछे अटी थिस्क्लाएट या शो इत्तुनी, भड थेरा इसाद अशेल फेल्फी थेरा इसाद यतीम एला मेरा फटर की जायाशी कारे मेरबानी इस्ताथ उसामरी यतीम दियादा किम्हादा मेरा बच्छा में दास आइडिया के दासी यतीम दाई दे ज्यादा एसा की नुला बढ़ना चाहिए यतीम नुना अगली बरी तू लाया इडिया इडिवेड़ दे देने अ सामरी उस्ताद सच मुचब कोई बड़ा आतमा देने ज़िए बात यह चोटी मोटी चोरी चकारी उसे मिलता किया थोड़ा सा मुबायल दा बैलनस तेकर दो सिगरेट उस सही कहर रहा है सामरी उस्ताद बड़ा जीकरदा तेड रामे के हिरो वाली गोड़ा पती जी तेक काली कमीत नहा बूट रोनी जी जो अन्या टिच मूबायल आतमाना मुची जी के पास अन्या टिच मूबायल के आनामे जी वह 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 ऐफून ऐफून वह मेरे ओ बचेव ओ चबलो जान देए वनु देए आइफून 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 वह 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 पताःब के इनले दाएब रहाँ एपूनी पताःब ओड ऑलो मुशी जी कमझार जार पांच लाक्र पैदाउड़ जार पांच लाक्र थच्ची शांवरी कदीच उटबोल हैं ना, कभी भी नहीं. अगर मैं वो फला फून चोरी करूँगा, तो उसमें से मेरा हिस्सा कितना होगा? तु मेरा पुत्तर एक लाकिया थे ने पंजाजाजाद देदे. पंजाजाजाद पासफेर, ऐ फून चेड़ा भी फोने मैं ही लाकिया हमाँगा. वो तो मैं वैसी ले के आवां था, मैं मर गया? वो ओ, एडिया मेरा और तुम दोनों किदर थे हैं? मैं लेकर आउंगा और मैं इडिया और चलो एडिया और चलो है टोन नो फाड़ के जाएं? जावला अब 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 लाईये अस्ताद वो इसमें वो फिलम डाल के दो ना खिड़ कोई भी समझ गिया यार गाल सुन तुरी जड़ी माहना अची हाँ उन्हें दो मिन चे बुरा हो जाना है ज़िए अब माम को मैं समाल लूगा यार तो आप तुम भाग कर दो भी समाल लूगा दो जाओ लूगा जी तो प्रिए मेरे दोत्रें नो बड़ा भुखार एजी ते बड़ा कमजोर हो गया सोख वो फो तुम्हें किसमें बता आया है मैं आज पेके के पास गई थी, मैंने उसको बड़ी मिन देगी, मुझे मेरा बेटा वापस कर दो उसके मुझे मेरा बच्चा वापस नहीं किया, वह इतना जालिम है, मुझे उसने देखने तक नहीं दिया मा कोई देखबाल करने वाला भी नहीं है मेरी मासी की बेटी उता रही थी बच्चा बहुत रोता है अगर कोई हमसाही के घार से पता करने जाए ना दो उसको गुसरे नहीं देते आप मारी मदद करें मेरा बच्चा मुझे वापस करवा दे उसकी तो तब्याद में ठीक नहीं है ना जाने वो किसाल में होगा हम गरीब लचार क्या करें जी मैं साथ जाओंगी और बच्चा लेके आएंगे ठीक है? और हो नहीं सकता कि वो बच्चा वापस ना दे आप जी? हाँ जी मैं परीदा ड्राइवर को बलाओ जल्दी से काड़ी निका ले आज है कैसे हो सकता कि वापस नहीं करेंगे असलाव अलेकम चाचा की आलने वालो इसनाव बच्चियो बिटो और चाचा वालने इसनाव सही की आलने वालने टीक है सब आज आज है सब आज मुताचू लीवलादिये जीवलादिये की कर रहे है पागल हो गया है तो मर जाएगा बच्चा है तो मरने दे वैसे रो रो के इस ने पासमान सार पे चुका हुए है वे बुखार है इसको अच्छा जी बड़ाया डॉक्टर मासी और तुझे कहा था ना के यहां आई तो टांगे तोड़ दूगा तेरी यहां लेने आई है हां आगई है फिर से हिम्मत है तो टांगे तोड़ के दिखाओ फिर देखो अपनी टांगे किस तरह बचती है क्यों यह तो बेगम साहिब है सही मली खजन पर की गारवाद अब भाव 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 लोको इधर आओ बात फुनो इधर आओ मलग घजनफर की कारा ली मेरे कार में खड़े होके मुझे तमकियां दे रही है वाव भाव ज्यादा नाटक करने की जुरुत नहीं है बचे को मां को दो दो बच्चे का इतने ख्याल था इसको तो छोड़के अब बताओ जीन को बताओ जरा अब आपका खसन नहीं मारता तुझे और मासी तेरे बंदे ने तो तुझे सोटियों से मार मार के पता नहीं क्या कर दिया था तेरा तो जब तुने चाह डोल दी थी उस पे अच्छो ठीक है ठीक है तो मेलम सहबार यहां पे यही चलता है प पर आप मुझसे मेरी बीवी चीन लो, मेरा बच्चा चीन लो, यह नहीं हो सकता। बच्चे की हालों तो देखो, घर्शूर है वो, रहम करो उस पे तुम्हारे इन बच्चा है वो हाँ, क्या तो आप ठीक रही हैं, हाँ भई, ले जा। नाजबा, आजो, आजो, आ ना, चाओ, मैं इधर हूँ, जो, मैं इधर हूँ, चाओ, मैं इधर हूँ, चाओ, तरिंदे, और क्या करें, परगल होगी है, और बेगम भाबा, यह आपकी बेली नहीं है, मेरा कार है, एक वैरतमान मर्द का कार, समझ आई आपको, तुम और गैरतमान, तुम तो, ए, उठा इसे, उठा, और दखा हूँ जांदे, और खबरदार आइंदा के बार मेरी इजादत के बगार काटे बार निकली, तो बोटी-बोटी कर दूगा तेरी, तुम कहीं नहीं जारी, जा, जा, क्या कर रही हो तुम, वोट इंसान नहीं दरिंदा है, कितर भेज रही हो अपनी बेटी को, नहीं बेगम सहबा, होने दर योई नसीबे, बेगम सहबा दरिंदगी आपने अभी देखी नहीं है, तुम के को थपड़ मार के अच्छा नहीं किया हो तुम क्यों रो रही हो नसीमा, फुदी तो जहन उनम में छोड़ के आई हो अपनी बेटी को, हमें की करा बेगम सहबा, बबापस ले आती तो उसका बच्चा, मेरे से माफी माफी मांगने की जगा, अपनी बेटी से माफी माँगो, जिसकी गलत जगा शादी करवाके ना, तुमने उसे जिन्दा दफन कर दिया, तुमारे क्या हाल कर रहा होगा उसका? मैं की करण बेगम सहब बबापस ले आती तो उसका बच्चा? बच्चे मां के बास? जी किसमत ने हर मां के नसीव में लिख दी है उसका तो कोई भाई भी नहीं है कि फीके की बहन वटे सटे में ले आती फिर उसकी दाड़ी मेरे हाथ वेचोती वो कैसे? वो ऐसे जी कि मुह मेरी बेटी को मानता तो मैं भी उसकी बहन को मरवाती पर मेरी किस्मत अल्ला ने मुझे एक बेटा ही नहीं दिया मैं अभी उसकी बेहन के हाथ पोग तोड़ती तो उसको पता चलता तुम जाहिल हो कि तो मजलूमियत भी अलाग है और इंतकाम लेने का तरीका भी अलाग है यानि हल भी निकाला तो दूसरी और को लाके मारो और अपनी को बचा लो तो फिर की बेगम सहबा अपनी बच्ची को घर में बिठाओ तब तक जब तक खामनी सुधरता उसका तो उसके बच्चे बच्चे मा के पास ओ जी किदर दे रहा है आपके सामने तो गहते उसका बाप भी देगा